नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर आपके अपने Nero Magic चैनल पर। और इस वीडियो में आज हम करेंगे मैथ्स के सवाल जो पिछले एग्जाम 5 अप्रैल 2016 के RRB NTPC के एग्जाम में पूछे गए। ये पहला क्वेश्चन प्रॉफिट एंड लॉस का आपकी स्क्रीन पर है। किसी सामान को 26,000 रुपए में बेचा जाता है 35% डिस्काउंट लगाने के बाद। तो बताएं कि जब डिस्काउंट 15% दिया जाए तब उस सामान का सेलिंग प्राइस क्या होगा। साथियों, ऐसे सवालों में कैंडिडेट्स इसलिए भी उलझ जाते हैं क्योंकि वह कॉस्ट प्राइस निकालने लगते हैं, फिर उसके बाद उस पर डिस्काउंट लगाएंगे तब जाकर सेलिंग प्राइस तक पहुंचेंगे। जबकि ऐसा कुछ करने की जरूरत नहीं है आप लोगों को। आप बस यहां देखिए, सेलिंग प्राइस पूछा गया है, वो भी डिस्काउंट 15% देने के बाद। अब आप मेरी बात बिल्कुल ध्यान से सुनिए। जब भी इस तरह का सवाल आपके सामने हो तो सबसे पहले आप ये सोचिए कि अगर आपको कोई सामान 100 रुपए का मिल रहा है तो उस पर 15% डिस्काउंट लगने के बाद आपको कितने का पड़ेगा। आप कहेंगे 85 रुपए का, यानी 85। बस हमारा काम बन गया है। अब आप ये समझिए कि हमारा जो भी करेक्ट आंसर होगा वो इसी 85 यानी 17 मल्टीप्लाई बाय 5 का मल्टीपल जरूर होगा। अब आप यहां से इस 17 को ही देखिए और ध्यान दीजिए, ऑप्शन में 34,000 दिया गया है जो 17 का मल्टीपल है, यानी यही ऑप्शन डी हो जाता है हमारा करेक्ट आंसर। हेलो फ्रेंड्स, आप में से जो लोग मुझे नहीं जानते, मेरा नाम नीरो है। मैं काफ़ी सालों से गवर्नमेंट कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स की प्रिपरेशन करवा रहा हूं। मेरे स्टूडेंट्स इनकम टैक्स डिपार्टमेंट जैसे काफ़ी गवर्नमेंट डिपार्टमेंट्स में पोस्टेड हैं। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस कीजिए। तो चलिए शुरू करते हैं आज का सेशन। साथियों, आपको जानकर हैरानी होगी कि सेम पिछले सवाल की तरह ही एक सवाल और पूछा गया था इसी शिफ्ट में। यह आपकी स्क्रीन पर है। किसी सामान को 36,000 रुपए में बेच दिया जाता है 10% डिस्काउंट के बाद। तो बताएं कि जब डिस्काउंट 15% होगा तब सेलिंग प्राइस क्या हो जाएगा। दोस्तों, अब आप समझ ही गए होंगे कि हमें बस 15% को देखना है, यानी 100 रुपए के सामान पर 15 रुपए का डिस्काउंट मिला जो 85 रुपए का हमें पड़ा। यानी यह साफ है कि हमारा आंसर भी 85 यानी 17 का मल्टीपल जरूर होगा। अब यहां भी देखिए ऑप्शन डी 3400 जो 17 का मल्टीपल है, यानी यही हो जाता है हमारा करेक्ट आंसर। उम्मीद करता हूं दोस्तों अब आप इन सवालों को आसानी से एग्जाम में कर पाएंगे। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, ये आपकी स्क्रीन पर। यहां किन्हीं दो नंबर्स का प्रोडक्ट यानी गुणाफल 24 दिया गया है और उन्हीं दोनों नंबर्स को स्क्वायर करने के बाद ऐड यानी जोड़ दिया जाए तो वह 52 बन जाता है। तो बताएं वो दो नंबर्स का जोड़ क्या होगा।
मेरे प्यारे साथियों, इस तरह का क्वेश्चन जब भी आपको मिल जाए, आप मेरी एक बात कभी मत भूलना, वो ये कि जो भी वह दो नंबर होंगे वो हमेशा ही उस नंबर से छोटे होंगे जिनका स्क्वायर इस 52 यानी दोनों नंबर्स के स्क्वायर के जोड़ के आसपास होगा। आप यहां समझिए कौन से नंबर का स्क्वायर 52 के आसपास है, आप कहेंगे 7, जिसका स्क्वायर 49 होता है। बस फिर अब आप इतना समझ लीजिए कि वह दो नंबर 7 से छोटे ही होंगे। अब यहां क्वेश्चन में दिया गया है कि दोनों नंबर का प्रोडक्ट भी 24 ही होगा। तो अब यहां आप देखें तो सिर्फ 4 और 6 ही ऐसे दो नंबर्स हैं जिनको मल्टीप्लाई करने पर हमें 24 भी मिलता है। अब हमसे इन्हीं दोनों नंबर्स का सम पूछा गया है, यानी आप समझिए 4 और 6 को जोड़ने पर हमें 10 मिलता है, यानी यही 10 ऑप्शन बी हो जाता है हमारा करेक्ट आंसर। उम्मीद करता हूं साथियों आपको यह सवाल जरूर समझ आया होगा और आप इसकी खुद भी प्रैक्टिस करना, वरना इन सवालों के लिए आपको फॉर्मूला याद करना पड़ सकता है या कभी-कभी तो क्वाड्रेटिक इक्वेशन बन सकती है सवालों में। तो इसलिए जितना जल्दी हो सके अपने दिमाग को Nero Magic कॉन्सेप्ट की तरह चलाना शुरू कीजिए। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। यहां पूछा गया है कि सिंपल इंटरेस्ट का रेट ऑफ इंटरेस्ट कितना होगा अगर कोई भी पैसे 10 साल में डबल हो जाते हैं। साथियों इसको भी आप कॉमन सेंस से ही समझिए। मान लीजिए आपने 100 रुपए सिंपल इंटरेस्ट पर लगाए जो 10 साल बाद डबल हो गए। अब डबल का भी यहां मतलब यह है कि आपको 100 रुपए पर 100 रुपए ही इंटरेस्ट मिला, तभी टोटल 200 रुपए यानी डबल हुए। और इस चीज का खास ख्याल रखना है आपको, मतलब हमें इंटरेस्ट 10 सालों में 100 रुपए मिला। इससे यह साफ हो जाता है कि हर साल हमें 10 रुपए इंटरेस्ट मिला होगा, तब 10 सालों में वह 100 रुपए बना। अब आप ही बताइए, एक साल में 100 रुपए पर 10 रुपए इंटरेस्ट मिल रहा है, यानी रेट ऑफ इंटरेस्ट भी 10% ही होगा, जिससे यहां ये ऑप्शन डी हो जाता है हमारा करेक्ट आंसर। अब साथियों आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बताना चाहता हूं कि आप लोगों की डिमांड पर मैंने मेंसुरेशन की सीरीज स्टार्ट की है, जिससे आपका एडवांस मैथ्स भी होता रहेगा और साथ में हम इस वीडियो की तरह RRB NTPC के प्रीवियस ईयर्स के एग्जाम में पूछे गए सवालों को भी सॉल्व करते रहेंगे, वो भी Nero Magic अप्रोच के साथ, जिससे आपका एप्टीट्यूड या अरिथमेटिक भी तेज होता रहे, कोई कमी ना रहे आपकी एग्जाम की तैयारी में। चलिए अब इस क्वेश्चन को देखिए आप। यहां कोई दुकानदार 40 किलो बासमती चावल के बोरे को 125 रुपए पर केजी के हिसाब से बेचता है। वहीं एक दूसरे चावल के बैग जो 60 किलो का है उसे 150 रुपए पर किलो के हिसाब से बेचता है। अब टोटल उसका 20% का प्रॉफिट होता है। तो बताएं कि सेलिंग प्राइस पर केजी उसको कितना पड़ा था।
मेरे प्यारे साथियों, अगर कायदे से जाएंगे तो ये काफी टाइम टेकिंग क्वेश्चन बन सकता है आप लोगों के लिए, लेकिन जो खास बात मैंने आपको सिखाई थी पिछली वीडियोस में, उम्मीद करता हूं आपको याद ही होंगी। अगर नहीं याद है तो पिछली वीडियोस को बार बार देखें और याद करें। फिर भी यहां एक बार और समझिए आप, सेलिंग प्राइस पूछा गया है हमसे जो 20% प्रॉफिट पर बेचा गया, यानी आप समझिए 100 रुपए की कोई चीज 20% के प्रॉफिट पर बेची गई, मतलब 120 रुपए सेलिंग प्राइस हुआ, जिससे साफ हो जाता है कि हमारा जो भी करेक्ट आंसर होगा वो इसी 12 का मल्टीपल जरूर होगा। अब आप ऑप्शंस देखिए, सिर्फ 168 ही ऐसा है जो 12 से पूरी तरह भाग हो सकता है, यानी यही हो जाता है हमारा करेक्ट आंसर। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ देखिए, ये आपकी स्क्रीन पर है। यहां किन्हीं दो नंबर्स का HCF हमें 6 दिया गया है, जबकि उनका LCM 108 है, जिनमें से एक नंबर 12 है, तो बताएं दूसरा नंबर क्या होगा। साथियों, इस तरह के क्वेश्चन का भी एक जबरदस्त तोड़ बताया था मैंने आपको कि ऐसे क्वेश्चंस में बस अगर यूनिट डिजिट्स पर ही काम कर लिया जाए तो आंसर तक चुटकियों में पहुंचा जा सकता है। यहां समझिए, इस 6 को यहां LCM के 8 से मल्टीप्लाई करने पर हमें मिलता है 48, यानी यूनिट डिजिट यहां 8 ही मिलती है हमें। अब आप यहां देखिए और बताइए कि इस यूनिट डिजिट 2 में क्या मल्टीप्लाई किया जाए जिससे हमें 8 मिल जाए, तो आप कहेंगे 4, यानी यह साफ है कि हमारे करेक्ट आंसर में 4 यूनिट डिजिट पर जरूर होगा। अब आप ऑप्शंस देखिए, जिससे यहां ऑप्शन बी यानी 54 ही हो जाता है हमारा करेक्ट आंसर। साथियों, इस पर एक सवाल और पूछा गया था इसी सेट में, यहां देखिए आपकी स्क्रीन पर है, किन्हीं दो नंबर्स का HCF 4 दिया गया है, जबकि इनके LCM के इस बार फैक्टर्स दिए गए हैं 5 और 7, तो बताना है कि दोनों में से छोटा नंबर कौन सा होगा। अब आप यहां समझिए कि इतना तो यह साफ है कि हमारा जो भी करेक्ट आंसर होगा वो इस HCF यानी 4 का मल्टीपल जरूर होगा, जिससे ऑप्शन में सिर्फ 20 और 28 ही ऐसे ऑप्शंस हैं जो 4 से पूरी तरह भाग हो सकते हैं। अब इनमें से कौन सा सही आंसर होगा, तो उसके लिए आप क्वेश्चन में ही देखिए कि हमसे छोटा नंबर पूछा गया है, जिसमें LCM का सबसे छोटा फैक्टर भी 5 ही है, यानी हमारा करेक्ट आंसर 5 का मल्टीपल जरूर होगा, जिससे साफ हो जाता है कि हमारा आंसर ऑप्शन सी यानी 20 ही है।
चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, ये आपकी स्क्रीन पर एवरेज का क्वेश्चन है ये, जिसमें पेरेंट्स की एवरेज एज 30 साल जबकि उनके दोनों बच्चों की एवरेज एज 8 साल दी गई है। तो बताना है कि पूरी फैमिली की एवरेज एज कितनी होगी। साथियों, ऐसे क्वेश्चंस में आपको टोटल सबको मल्टीप्लाई करके इनकी एज निकालने की कोई जरूरत नहीं रहती। आप बस यहां समझिए कि पेरेंट्स भी दो ही होते हैं, माता और पिता, जिनकी एवरेज एज 30 दी गई है, और बच्चे भी दो ही हैं क्वेश्चन में, जिनकी एज का एवरेज 8 साल है। मतलब दोनों में दो दो पर्सन एक एक सिंगल ग्रुप को रिप्रेजेंट कर रहे हैं, यानी दो ग्रुप पेरेंट्स और बच्चे, जिससे आपको बस यहां से इनके एवरेज एज 30 और 8 का ही एवरेज निकाल लेना है, जिससे हमें मिलता है 19, यानी यही ऑप्शन बी हो जाता है हमारा करेक्ट आंसर। इसी पर एक और सवाल पूछा गया था इसी सेट में, उसे भी देखिए आप। यहां किसी 25 वैल्यूज का मीन यानी एवरेज 40 दिया गया है, जबकि उनमें से एक वैल्यू 50 की जगह 25 कैलकुलेट की गई है। तो इनका सही एवरेज बताएं। मेरे प्यारे साथियों, यहां समझिए आप कि गलती से 50 की जगह 25 को लिया गया, यानी सही आंसर के लिए 25 ज्यादा कैलकुलेट करना जरूरी था, जो टोटल 25 वैल्यू में ही डिस्ट्रीब्यूट होता। यानी आप समझिए कि यही एक्स्ट्रा 25 को हम 25 वैल्यूज में बांट देंगे, यानी भाग कर देंगे, तो इनका एवरेज ओवरऑल एक से बढ़ जाएगा, जिससे अगर अभी ये 40 था तो फाइनल 41 सही एवरेज होगा, जिससे यहां ऑप्शन बी हो जाता है हमारा करेक्ट आंसर। उम्मीद करता हूं आपको जरूर समझ आया होगा। चलिए अब आप नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, ये आपकी स्क्रीन पर। यहां एक आदमी ने हर साल की शुरुआत में 500 रुपए इन्वेस्ट किए 2 सालों तक, वो भी 10% रेट के हिसाब से कंपाउंड इंटरेस्ट पर। तो बताना है कि 2 साल के बाद मैच्योरिटी पर उसे टोटल कितने पैसे मिलेंगे। मेरे प्यारे साथियों, सेम इसी तरह का सवाल मैंने आपको अपनी पिछली वीडियोस में भी सिखाया था, लेकिन उसमें सिर्फ टोटल रेट ऑफ इंटरेस्ट पूछा गया था, लेकिन यहां हमसे टोटल अमाउंट पूछा गया है। लेकिन कॉन्सेप्ट वही है जो आपने याद रखना है। यहां समझिए, 2 साल के लिए इन्वेस्टमेंट हुई है, वो भी 10% रेट के हिसाब से। यानी आपको जो मैंने सिखाया था कि पहले और दूसरे साल 10% रेट ऑफ इंटरेस्ट तो लगेगा ही, लेकिन दूसरे साल थोड़ा ज्यादा लगेगा क्योंकि कंपाउंड इंटरेस्ट है। अब वो कितना ज्यादा लगेगा उसके लिए इसी 10 का स्क्वायर कर देते हैं हम, जो होता है 100। और उसे लिखने का भी तरीका मैंने आपको सिखाया था 1.00। यानी यह साफ है कि टोटल उस आदमी को 2 साल में 21% रेट ऑफ इंटरेस्ट लगेगा।
लेकिन एक खास बात और थी क्वेश्चन में कि हर साल की शुरुआत में वह 500 रुपये इन्वेस्ट करता था, यानी आप समझिए पहले साल में उसे 500 रुपये पर 10% इंटरेस्ट पहले ही लग चुका होगा, जिससे ओवरऑल देखें तो 21 प्लस 10 यानी 31% का इंटरेस्ट मिला, वो भी 500 रुपये पर। जी हाँ, ये आप जरूर ध्यान रखें, अगर 2 साल समझकर कहीं 1000 रुपए पर 31% लगा देंगे तो आपका क्वेश्चन गलत हो जाएगा। इसलिए जो हर साल की शुरुआत में पैसे इन्वेस्ट हुए, जैसे यहां 500, तो यह 31% उसी पर लगेगा साथियों, जिससे टोटल उसे 155 रुपए का इंटरेस्ट मिला 1000 रुपए पर। अब आप ऑप्शंस देखिए, यहां ऑप्शन सी 1155 ही हो जाता है हमारा करेक्ट आंसर। मैं उम्मीद करता हूं आपको जरूर समझ आया होगा। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, ये आपकी स्क्रीन पर। यहां किसी रेक्टेंगल की लेंथ और ब्रेथ जो LCM और BCM दी गई है, उन्हें 25% से बढ़ा दिया जाता है। तो बताएं कि पहले और अब 25% साइड्स बढ़ाने के बाद इनके एरिया का क्या डिफरेंस होगा। मेरे प्यारे साथियों, आप यहां समझिए कि 25% से दोनों साइड्स को बढ़ा दिया गया है, जिसका मतलब 1/4 से, जिससे अगर अभी 4 है तो वह 1 से बढ़ जाएगी। यानी ब्रेथ आप मान लीजिए अभी 4 थी तो बढ़ने के बाद वह 5 हो जाएगी। अब लेंथ के लिए आप इन्हीं में 2 से मल्टीप्लाई कर दीजिए, जिससे लेंथ अगर पहले 8 थी तो 25% बढ़ने के बाद वह 10 हो जाएगी। अब अगर इनके एरिया की बात करें यानी लेंथ इंटू ब्रेथ, तो आप देखें इधर 4 मल्टीप्लाई बाय 8 हो जाता है 32 और 25% साइड्स के बढ़ने के बाद एरिया हो जाता है 5 मल्टीप्लाई बाय 10 यानी 50, जिससे आप खुद ही देखें एरिया 18 से बढ़ गया है। साथियों आप चाहें तो यहीं से ही करेक्ट आंसर हिट कर सकते हैं, जो 18 यानी 9 का मल्टीपल जरूर होगा, लेकिन मैं आपको पूरा बताता हूं ताकि कॉन्सेप्ट भी आपको समझ आ जाए इसका। अब पहले एरिया 32 था जो 18 से बढ़ गया है, यानी 18/32, जिसे फर्दर सॉल्व करने पर हमें मिलता है 9/16। अब आप ऑप्शंस देखिए, यहां ऑप्शन सी यानी 9LB divide by 16 हो जाता है हमारा करेक्ट आंसर। मैं उम्मीद करता हूं आपको जरूर समझ आया होगा। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए जो इस सेट में पूछा गया था और जो आपके लिए होमवर्क भी होगा। जी हां, यहां 4 बच्चे जो एक दूसरे से 4-4 साल के गैप में पैदा हुए, उन सबकी एज का सम हमें 48 दिया गया है। तो बताएं कि इन चारों में से सबसे छोटे बच्चे की एज कितनी होगी। मेरे प्यारे साथियों, मैं उम्मीद करता हूं कि आप सब इसे नीरो मैजिक अप्रोच से चुटकियों में कर पाएंगे। और देखते हैं हमारे ग्रुप में कौन-कौन सूरमा है जो कमेंट्स में सबसे पहले इस क्वेश्चन का सही आंसर बताएगा।
तो साथियों, इसी के साथ होता है आज का सेशन कंप्लीट। मैं उम्मीद करता हूं आपने हमेशा की तरह आज भी कुछ नया सीखा होगा जिससे आपको काफी फायदा मिलेगा। आप अपने व्यूज नीचे कमेंट्स में जरूर बताएं। अब हम मिलेंगे एक और धमाकेदार वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।